हरियाणा के पूर्व गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने ट्वीट कर कांग्रेस पार्टी पर निशाना साधा। विज ने अपने एक्स हैंडल पर लिखा कि जिस पार्टी के हीरो लोगों को स्टोव में कोयले डालकर चाय बनाने की बात बताते हो और जिस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष धारा 370 को 371 बताते हो, ऐसी पार्टी को देश में वोट मांगने का अधिकार नहीं है।
जिस कांग्रेस पार्टी का हीरो राहुल गांधी लोगों को स्टोव में कोयले डालकर चाय बनाने की बात करता हो और जिस कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे धारा 370 जिसके लिए एक एक हिंदुस्तानी ने कई वर्षों तक जिसको खत्म करने के लिए प्रयास किया, जिसको नरेंद्र मोदी जी ने आगे तोड़ा, जिसकी वजह से आज कश्मीर में खुशहाली आई, जो धारा 370 को 371 कहता हो, ऐसी पार्टी को इस देश से वोट मांगने का अधिकार नहीं है।
आप पार्टी राष्ट्रीय प्रवक्ता जस्मिन शाह ने कहा कि भाजपा ने ईडी की हालत बापू के तीन बंदरों जैसी करती है, जिस पर विज ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि आप पार्टी को उठते बैठते जागते सोते ईडी नजर आती है, क्योंकि आप पार्टी नहीं, ये पाप पार्टी है।
<laughs> अब ये जो आप पार्टी है, इनको सोते जागते ईडी नजर आती है, क्योंकि ये आप पार्टी नहीं पाप पार्टी है। इन्होंने इतने पाप किए हैं कि इनको हर वक्त डर लगता है। जिसने गलत काम नहीं किया उसने क्या लेना सीबीआई से, इनकम टैक्स से और ईडी से। इन्होंने गलत काम किए हैं, इसीलिए ये हर वक्त ये बात करते हैं, इनको और कोई बात समझ नहीं आ रही।
पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने कहा कि अब संविधान खतरे में है, जिसको लेकर विज ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि पूर्व की कांग्रेस सरकारों में संविधान को पैरों तले रौंदा गया, लेकिन भगवंत मान को संविधान रौंदने वाली कांग्रेस पार्टी नजर नहीं आ रही, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के साथ तो वो गलबैयां करके घूम रहे हैं।
संविधान जितना मजबूत भारतीय जनता पार्टी के शासन में हुआ है, उतना अब से पहले कभी नहीं था। कांग्रेस की सरकारों के समय चुनी हुई सरकारों को तीन सौ छप्पन लगाकर तोड़ दिया जाता था। इंदिरा गांधी ने, इनकी पूर्व प्रधानमंत्री ने संविधान को रौंद कर देश में इमरजेंसी लगाई और लाखों लोगों को झूठे केस बनाकर जेलों में डाला। अखबारों में सेंसरशिप, जो चौथा स्तंभ है प्रजातंत्र का, उसमें सेंसरशिप लगाई।
खबरें छापने पर रोक लगाई। परंतु अफसोस की बात यह है कि मान साहब को संविधान को रौंदने वाली वो कांग्रेस पार्टी नजर नहीं आती। कांग्रेस पार्टी के साथ तो आज गलबैयां पा रहे हैं, उसके लिए वो कुछ नहीं कहना चाहते।
केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद लगातार आप पार्टी के नेता और कार्यकर्ता धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, जिस पर विज ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि केजरीवाल अगर जेल में है तो कोर्ट ने उन्हें जमानत नहीं दी, इसलिए वो जेल में है और क्योंकि गलत किया है, लेकिन कोर्ट के इस निर्णय के खिलाफ अगर वो प्रदर्शन कर रहे हैं तो ये कोर्ट की सरासर अवमानना है।
देखिए, ऐसा है कि केजरीवाल जी अगर आज जेल के अंदर हैं तो वो इसलिए हैं क्योंकि माननीय अदालत ने उनको जमानत देना उचित नहीं समझा। तो अगर ये उस निर्णय के खिलाफ धरना प्रदर्शन कर रहे हैं तो ये कोर्ट की अवमानना है, ऑफ कोर्ट है।
अब आप देखो अपने आसपास की हर खबर Ambala Breaking News पर। अंबाला से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, हमें यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें और अपने एप्पल या एंड्रॉयड फोन के प्ले स्टोर से आज ही हमारी app Ambala breaking news download करें। अगर आप भी हमें कोई खबर देना चाहते हैं तो हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर पर वीडियो भेज सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine three one five three four double eight six eight.